हेलो दोस्तों, उड़ान Book Summary में आपका फिर से स्वागत है। आज हम बात करेंगे एक बहुत ही बेहतरीन बुक के बारे में जिसका नाम है you can heal your life, जिसे लुई ने लिखा था। ऑथर इस बुक में बताती हैं कि हमारा ख्याल हमारी सोच से जुड़ा होता है। जैसे हम सोचते हैं वैसे हम बन जाते हैं। वह बताती हैं कि हमारे खुश रहने पर पॉजिटिव थॉट्स तथा काफ़ी सारे आइडिया हमारे दिमाग में आते रहते हैं, जिससे हमारी दिमाग की पावर काफ़ी इम्प्रूव होती है। और पॉजिटिव सोच रखकर कोई भी इंसान, चाहे वो दुनिया का किसी भी कोने का हो, वो अपनी अस्सी परसेंट से अधिक बीमारियों को ठीक भी कर सकता है अगर वो पॉजिटिव सोच रखता है तो। इससे पहले कि आप वीडियो में खो जाएं, सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को भी लाइक ज़रूर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं। फाइनेंशियल प्रॉब्लम और पैसे की लालच सबसे बड़ी परेशानी में से एक है, जिसे लोग अपना ही हमेशा नुकसान करते हैं। वो हमेशा ऐसा सोचते रहते हैं कि मेरे पास पैसे नहीं हैं या काश आसमान से पैसे की बारिश हो जाए, बल्कि इसी वजह से ज़िंदगी में परेशानी आती है। इन सब बातों को छोड़कर कुछ कार्य करना पड़ना पड़ता है, तब जाकर पैसा आने लगता है। ऑथर का मानना है कि बहुत से लोग खुद को गरीब मानते हैं। ऑथर कहती हैं कि सभी बीमारियों का जड़ हमारी सोच है। एक बार ऑथर को कैंसर भी हो जाती है, बट अच्छी खान पान और पॉजिटिव सोच से वो ठीक कर लेती हैं। खुद को प्यार करना सेल्फ फीलिंग का आधार है। पैसे ना होना मतलब ऐसा सोचना कि मैं कुछ कर नहीं सकता या मुझे कुछ हो नहीं पाएगा। आप अपने आप से बोलिए कि मैं एक इंसान हूँ और इस पृथ्वी पे अकेले आया हूँ और अकेले जाऊँगा। ये आपको खुश रहने में काफ़ी मदद कर सकता है। अगर हम एक बार खुद को बदलने के लिए ठान लें तो हम सच में अपने आप को बदल सकते हैं। लोग आपकी इज्जत नहीं करते हैं तो आप रोइए नहीं, बल्कि अपने सोच को बदल दें, क्योंकि लड़के रोते नहीं हैं, कुछ करते हैं। अगर आप अपने कुछ जीवन में नहीं कर पाते हैं, सक्सेस नहीं हो पाते हैं, तो लोग आपका इज्जत करना भी बंद कर देते हैं। जिस दिन आप ऐसा महसूस करेंगे कि मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है और मैं इस दुनिया में सिर्फ अकेले पैदा हुआ हूँ और अकेले मरूंगा भी, तो आप आगे बढ़ सकते हैं और दूसरे इंसान से भी खुश हो सकते हैं। ज़िंदगी बहुत आसान है। अगर हम ऐसा सोच रखते हैं कि लोग हमसे प्यार करें तो लोगों को भी हमें प्यार देना पड़ेगा। किसी इंसान, किसी जानवर, किसी वस्तु हमसे ज़्यादा ताकतवर ताकतवर नहीं है। हम जो भी सोचते हैं, जो भी करते हैं, वो हमारी सबकॉन्शियस माइंड को इम्प्रूव करता है। हम जो भी भरोसा करते हैं हमारे सबकॉन्शियस माइंड में उसे मान लेता है। हमारा कल भले ही ख़राब था, पर आने वाले कल को हम बेहतर बना सकते हैं।
हमें खुद से प्यार करना चाहिए, अपने आप को समझना चाहिए कि हम क्या कर सकते हैं। यह सिर्फ आप जानते हैं और कोई नहीं आपके बारे में जानता है। हो सकता है कि आप जितना मेहनत करें उतना रिजल्ट ना मिले, फिर भी हमें उस कार्य को लगातार करना चाहिए और कभी छोड़ना नहीं चाहिए। जैसे हम अपने घर को हमेशा साफ़ सुथरा करके रखते हैं, वैसे ही हमारे अपने दिमाग को भी साफ़ करके रखना चाहिए। समझदारी से हम दुनिया पर राज कर सकते हैं, पर बेईमानी से हम अपने आप को ही बर्बाद कर सकते हैं। आप खुद को आज़ाद नहीं कर सकते हैं जब तक आप दूसरे को आज़ाद नहीं कर देते हैं। हम हमेशा बदलते रहते हैं। हमारी सोच, हमारी नॉलेज, हमारी एज पर हमेशा से अंतरात्मा से हम दूर रहते हैं। हमारी जागरूकता हमें अच्छी पोजीशन पर पहुंचा सकती है, क्योंकि जब हम किसी कार्य को करना चाहते हैं और उसमें जागरूकता लाते हैं तो उस कार्य को हम बहुत ही जल्द ख़त्म कर सकते हैं। अगर आप खुश रहना चाहते हैं तो आपको दूसरे को भी खुश देखना चाहिए। It is true, एक गिलास ज़्यादा खाली है कि ज़्यादा भरा हुआ है, ये इस बात पर डिपेंड करता है कि आप उसे किस नज़रिया से देखते हैं। हर पल एक नई शुरुआत कीजिए। अगर हम ठान लें तो आज से हम शुरुआत कर सकते हैं। जैसे इस बात को ए पी जे अब्दुल कलाम जी भी कहते हैं कि मान लो तो हार और ठान लो तो जीत। कुछ ख्याल पॉलिसी की तरह होती हैं, कुछ ख्यालों को ठीक किया जा सकता है। कुछ ख्याल बदबूदार कूड़े की तरह होती हैं जिन्हें हमें कूड़े में डाल देना चाहिए और जो अच्छे मिले उन्हें अपने साथ रखना चाहिए। कुछ भी शुरुआत करें, प्रेयर या मेडिटेशन से भी हो सकती है। जब हम एक खेत में घुसते हैं तो हम ये नहीं सोचते कि हम कहाँ से घुसेंगे, हम उस खेत में कहीं से भी घुस सकते हैं। इसलिए प्रयास करने के लिए कहीं से भी आप शुरुआत कर सकते हैं। रेजिस्टेंस टू चेंज, हमारे पास्ट में क्या हुआ है, क्या करना चाहिए था, इन सब बातों को छोड़कर हमें पॉजिटिव सोचना चाहिए। मैं बहुत बूढ़ा हूँ, पागल हूँ, मोटा हूँ, छोटा हूँ, काला हूँ, हमारे गोल को ये हमें दूर कर सकता है। How to change, कभी कभी जब आप किसी कार्य को शुरू करते हैं तो समय बदल जाता है। हो सकता है कि आप उस समय पे उस कार्य को नहीं कर पाएँ, लेकिन अगर आप उस समय पे लगातार उस कार्य को करते हैं तो आप एक दिन सफल हो सकते हैं और आप कभी भी अपनी आत्मविश्वास से दूर ना होएं। बिल्डिंग the new, आप जिस भी चीज़ पर अपना ध्यान लगाते हैं वो बढ़ता है। अगर आप सोचेंगे कि हमारे पास ज़्यादा पैसा हो तो सच में आपके पास ज़्यादा पैसा होने लगेगा। अगर आप ये सोचेंगे कि मुझे इस कार्य को करना चाहिए, अगर आप ये सोचते हैं कि मुझे पढ़ना चाहिए, तो हो सकता है आप पढ़ेंगे और जब आप पढ़ेंगे तो हंड्रेड परसेंट है कि आपकी नॉलेज इंक्रीज होगी।
डेली वर्क, मैं जो बेहतर कर रहा हूँ वो मैं दिल से करूँगा। खुद को हमेशा सपोर्ट करें जब तक आप सक्सेस नहीं हो जाएं। जो आप दिखते हैं या जो आप करते हैं उससे आप प्यार करें। अगर अगली ज़िंदगी में आप इस कार्य को करना चाहते हैं तो आप इसी ज़िंदगी में क्यों नहीं इस कार्य को करके ख़त्म कर देते हैं। रिलेशनशिप, रिश्ते हमारा आईना होती है। जितना प्यार दूसरे से करते हैं उससे लाख गुना प्यार हमें मिलता है। प्यार की तलाश कहीं और ना कीजिए, प्यार आपके अंदर है। अगर आपको बिजनेस करना पसंद है और आप जॉब करते हैं तो आप उस जॉब को जब भी छोड़ते हैं आप उस जॉब को किसी और को दे दें और बोलें अपने आप से, अपनी सफलता से बोलें, अपने बिजनेस से बोलें कि बिजनेस मैं तुम्हारे लिए अब मैं तैयार हूँ और मैं कुछ भी कर सकता हूँ। सक्सेस, अगर कोई गलती होती है तो वो हमसे ही होती है, इसलिए बिजनेस में जब भी गलती कोई होती है तो उसे हमें सुधारना चाहिए। कुछ भी नया ट्राई करने से पीछे ना हटे, हमें कुछ भी नया ट्राई करना चाहिए और हमेशा कुछ ना कुछ सीखते रहना चाहिए। प्रोस्पेरिटी, आपके पास जो भी हो उतना ही में आप खुश रहें। अगर आपके पास हज़ार रुपये हैं तो आप हज़ार रुपये से ही किसी भी बिजनेस को शुरुआत करें। ज़िंदगी में जो भी मिले, गिफ्ट, मनी, पैसा, जो भी आपको मिले उसे आप खुशहाल एक्सेप्ट कीजिए। अगर आपका मन बिखरा हुआ है तो आपका दिन भी बिखर जाएगा, इसलिए आप हमेशा खुश रहने की कोशिश कीजिए और हमेशा दूसरों को भी खुश देखने की कोशिश कीजिए। दी बॉडी, हमारा शरीर हमसे बात करता है। जितना आप शांत रहें उतना आप ज़रूर रहें, क्योंकि शांत रहने से शरीर स्ट्रांग होती है और इंटेलिजेंट होते हैं। जो गुस्सा है उसे आप बाहर निकालें और मुस्कुराकर ज़िंदगी को अच्छे से जिए। मैं हमेशा खुश रहता हूँ और हर दिन बेहतर महसूस कर रहा हूँ। अगर आप ऐसा सोचते हैं तो आप सच में आपका दिन सुंदर होगा और आपकी दिन और आपका समय हर एक चीज़ बेहतर होगा। Thank you to all my members. मुझे बहुत खुशी है कि आप लोग मुझे इतना सपोर्ट कर रहे हैं। सच में ये बहुत ही खुशी की बात है मेरे लिए और हम सबके लिए। तो अगर आप भी अपनी ज़िंदगी में कुछ पाना चाहते हैं, आप पाइए, सक्सेस होइए। ज़िंदगी में बिना सक्सेस का कोई मज़ा नहीं है। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।